प्रहार में अब बात होगी उत्तर प्रदेश की, जहाँ योगी कैबिनेट के विस्तार को लेकर हलचल तेज हो गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राज्यपाल से मुलाकात के लिए राजभवन पहुंचे हैं। IndiaTV ने पहले ही आपको बताया था कि 10 मार्च से पहले योगी कैबिनेट का विस्तार होने जा रहा है। ओपी राजभर और दारा सिंह चौहान को मंत्री बनाया, बनना, बनाया जाना तय है। जयंत चौधरी के भी एक विधायक को मंत्री बनाया जा सकता है। मंत्री बनने की रेस में मुस्लिम चेहरा भी शामिल हो सकता है। आरएलडी के कोटे से मुस्लिम एमएलए मंत्री बन सकते हैं। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। राजभवन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे हैं। दरअसल 10 मार्च से पहले योगी मंत्रिमंडल का विस्तार होना है। इसमें ओपी राजभर और दारा सिंह चौहान को जगह मिलना तो लगभग तय माना जा रहा है। जानकारी ये भी है कि आरएलडी कोटे से भी एक मंत्री बनाया जा सकता है, क्योंकि आरएलडी का गठबंधन एनडीए के साथ इसी वजह से हो रहा है। यही मांगे थी कि यूपी सरकार में भी उन्हें जगह मिले, तो कुछ ऐसे नाम हैं जो इस मंत्रिमंडल में शामिल किए जा सकते हैं। विशाल प्रताप सिंह इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए मेरे सहयोगी ज्यादा जानकारी के साथ। विशाल, कौन से वो चेहरे हैं जिन्हें चुनावों से ठीक पहले मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है, या किन बातों को ध्यान में रखकर ये मंत्रिमंडल विस्तार किया जा रहा है?
देखिए, दो तीन चीजें हैं प्राची जिसमें इस मंत्रिमंडल विस्तार में खास तौर पे ध्यान रखा जाएगा। सबसे महत्वपूर्ण ये है कि राज्यसभा चुनाव में जिस तरीके से एनडीए के घटक दल पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़े रहे, तो निश्चित तौर पर मंत्रिमंडल विस्तार में इस बात को खास तरजीह दी जाएगी, क्योंकि ये माना जा रहा था कि न सिर्फ राष्ट्रीय लोकदल बल्कि सुभाषपा में इस तरीके के विधायक हैं जो कि समाजवादी पार्टी में पहले रह चुके हैं और उन्होंने सिंबल इस्तेमाल किया सुभाषपा का, राष्ट्रीय लोकदल का, लेकिन वो समाजवादी पार्टी के टच में है। लेकिन जैसे ही ये जानकारी मिली थी bjp के शीर्ष नेतृत्व को, मंत्रियों को लगाया गया, विधायकों को लगाया गया और पूरी तरीके से जो वोट है वो एनडीए के पक्ष में किया गया। यही वजह है कि एनडीए के उम्मीदवारों ने, bjp के उम्मीदवारों ने आठ सीटों पर जीत दर्ज की। तो ऐसे में मंत्रिमंडल के जो विस्तार होगा तो उसमें सुभाषपा अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर का जो नाम है वो प्रमुखता से चल रहा है। इसके अलावा दारा सिंह चौहान जो कि समाजवादी पार्टी के विधायक हुआ करते थे, अपने पद से उन्होंने इस्तीफा दिया। घोसी का जो उपचुनाव है वो जरूर हार गए, लेकिन bjp ने उनको एमएलसी बनाया। तो ऐसे में दारा सिंह चौहान का मंत्रिमंडल में नाम आना करीब करीब तय माना जा रहा है। इसके अलावा अगर राष्ट्रीय लोकदल की बात कर लिया जाए तो नौ विधायक है उनके उत्तर प्रदेश में, और जिस तरीके से केंद्र में जो आने वाला चुनाव है उसको लेकर के राष्ट्रीय लोकदल के साथ, भारतीय जनता पार्टी के साथ बातचीत हो गई है। औपचारिक गठबंधन का जो ऐलान है वो सिर्फ बाकी है और ऐसे में हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में भी प्रतिनिधित्व मिलेगा राष्ट्रीय लोकदल को और जो जो मंत्रिमंडल विस्तार उत्तर प्रदेश में होने वाला है 10 मार्च से पहले पहले या एक दो दिन में भी हो सकता है, उसको लेकर के ये बताया जा रहा है कि राष्ट्रीय लोकदल को भी प्रतिनिधित्व मिलेगा और साथ ही bjp के एक से दो ऐसे विधायक हैं जिनको कि बड़ी ज़िम्मेदारी दी जा सकती है लोकसभा चुनाव के मद्देनजर, क्योंकि पूर्वांचल की बात कर लिया जाए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात कर लिया जाए, बुंदेलखंड हो जाए, रुहेलखंड हो जाए, अवध बेल्ट हो जाए, bjp हर जगह खुद को और भी ज्यादा मजबूत करना चाहती है, क्योंकि चुनाव में टारगेट bjp ने रखा है उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों में से 80 सीटों को जीतने का। तो ऐसे में न सिर्फ जो अपने सहयोगी हैं उनको सहेजना है, उनको स्ट्रांग करना है, बल्कि जिन सहयोगी ने भारतीय जनता पार्टी का राज्यसभा चुनाव में साथ दिया है उनको भी निश्चित तौर पर इस मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल करना है। तो यह हम उम्मीद कर रहे हैं कि जिस तरीके से सबसे कुछ देर पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनके कार्यक्रम जौनपुर में लगे हुए हैं, मिर्जापुर में लगे हुए हैं, और उससे पहले उन्होंने जाकर के गवर्नर आनंदीबेन पटेल से मुलाकात की है, तो ये माना जा रहा है कि 10 मार्च से पहले उत्तर प्रदेश में कभी भी मंत्रिमंडल विस्तार संभव है। हालांकि सूत्र तो ये भी कह रहे हैं कि ये मंत्रिमंडल विस्तार एक से दो दिनों में भी हो सकता है, यानी कि कल या परसों में भी हो सकता है। हालांकि अभी कोई ऑफिशियल जानकारी नहीं आई है। यही वजह है कि सूत्र फिलहाल अभी एग्जैक्ट डेट बताने में कंफर्म नहीं हो पा रहे हैं, लेकिन जल्द विस्तार होगा, उत्तर प्रदेश में मंत्रिमंडल विस्तार होगा और उत्तर प्रदेश में
बिल्कुल, देखिए मिशन 80 का टारगेट लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चल रहे हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ चल रहे हैं और 80 में से 80 सीटें जीतनी हैं, तो ये मंत्रिमंडल विस्तार भी बहुत बड़ी भूमिका विशाल निभा सकता है। ऐसे में क्या क्षेत्रों का भी ध्यान रखा जाएगा, क्या जाति जो प्रतिनिधित्व है जातियों का उसका भी ध्यान रखा जाएगा? इस सारे समीकरणों को सेट करके ही ये मंत्रिमंडल विस्तार संभव है।
देखिए प्राची, जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा सीटें हैं पूरे देश में और bjp ने इस बार का जो टारगेट रखा है अब की बार 400 पार। अगर आपको 400 से ज्यादा सीटें चाहिए, इतिहास लिखना है, तो उत्तर प्रदेश में अपने प्रदर्शन को और भी ज्यादा बेहतर करना होगा। हालांकि अगर पिछले चुनाव की बात कर लिया जाए, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी का बड़ा गठबंधन हुआ था, माना जा रहा था कि यह अवैध गठबंधन हुआ है, लेकिन उसके बावजूद उत्तर प्रदेश में bjp ने चौसठ सीटें जीतने में सफलता हासिल की। और ऐसे में जब इस बार टारगेट चार सौ पार का रखा गया है, उस तरीके का गठबंधन फिलहाल देखने को इंडिया अलायंस में नहीं मिल रहा है, तो bjp और जो सहयोगी हैं वो चाहते हैं कि अगर उत्तर प्रदेश में वो 80 में 80 जीतने में कामयाब हो जाते हैं तो जो 400 का लक्ष्य है वो कहीं ना कहीं उनके लिए आसान होगा। यही वजह है कि न सिर्फ अपने सहयोगियों का ध्यान रखना होगा, बल्कि जातीय समीकरण के साथ साथ उन सभी क्षेत्रों में भी अपने आप को व्यापक तौर पर फैलाना होगा जहां पर पिछली बार 16 सीटें भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगियों के साथ मिलकर के उत्तर प्रदेश में हारी थी। हालांकि दो सीटें ऐसी थीं जो कि आजमगढ़ है और रामपुर है, bjp ने उनको उपचुनाव में लोकसभा में जीत लिया था। तो ऐसे में न सिर्फ जातीय समीकरण को देखना होगा, सहयोगियों के समीकरण को देखना होगा, कौन से कैंडिडेट को कौन सी कास्ट के साथ उतारा जाए इसको देखना होगा, बल्कि मंत्रिमंडल विस्तार में भी संभावनाएं इसी तरीके से तलाशी जाएंगी कि bjp अपने सहयोगियों के साथ खुद को इतना मजबूत कर सके कि उत्तर प्रदेश में 80 में से ज्यादा से ज्यादा जो सीटें मिल सकती हैं bjp के, उसको ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश में कैबिनेट जो मंत्रिमंडल विस्तार है वो किया जाएगा और ये उम्मीद की जा रही है।
ठीक है विशाल, देखिए तीन जो चेहरे हैं वो तो कम से कम सबके सामने हैं। सुभाषपा अध्यक्ष ओपी राजभर का लंबा इंतजार खत्म हो सकता है, दारा सिंह चौहान का इंतजार खत्म हो सकता है और आरएलडी कोटे से मंत्री बनाया जा सकता है। इसके अलावा अगर हम bjp की बात करें तो कितने विधायक ऐसे हो सकते हैं जो रेस में हैं, जिनकी लॉटरी लग सकती है, चुनाव से एन पहले उन्हें इस कैबिनेट विस्तार में जगह मिल सकती है?
देखिए प्राची, इस बारे में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह हो जाती है कि पूर्वांचल के साथ साथ पश्चिमी उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ज्यादा अहम हो जाता है, क्योंकि पिछला जब विधानसभा उत्तर प्रदेश में हुआ तो माना गया कि 2022 में जिस तरीके से विपक्ष ने शुरुआत की थी, खासतौर पर पश्चिम से वोटिंग की शुरुआत होती है, तो पश्चिम में कहीं ना कहीं विपक्ष ने भारतीय जनता पार्टी को घेरने की बड़ी कोशिश की थी। यही वजह है कि परसेप्शन शुरुआत में जब सेट होना शुरू हुआ तो वो थोड़ा दृष्टिकोण अलग हो गया था। यही वजह है कि bjp इस बार चाहती है कि चाहे वोटिंग की शुरुआत पश्चिम से हो, चाहे पूर्वांचल से हो, bjp सभी जगहों पर अपने सहयोगियों के साथ इस तरीके की घेराबंदी करे तो न सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के भी एक से दो विधायक ऐसे हैं जिनकी लॉटरी खुल सकती है, लेकिन इस बारे में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह होगी कि केंद्रीय कैबिनेट के साथ जो बातचीत हुई है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल दिल्ली में थे, वहां पर जो शीर्ष नेतृत्व के साथ बातचीत हुई है उसके बाद यहां पर भी डिस्कशन हुआ है और ऐसे में एक से दो दिनों में यह बिल्कुल साफ हो जाएगा प्राची कि किस तरीके से मंत्री दारा सिंह चौहान बनते हैं, ओपी राजभर बनते हैं, आरएलडी कोटे से कोई मंत्री बनता है या फिर bjp के भी एक दो मिनिस्टर के तौर पे शपथ ले सकते हैं। तो ये देखना खासा महत्वपूर्ण होगा। और ये भी बताया जा रहा है कि एक दो मिनिस्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने राज्यसभा चुनाव में bjp की नैया को पार लगाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
बिल्कुल, देखिए यूपी के तमाम समीकरणों को साधना है। 80 में से 80 सीटें जीतने का टारगेट भारतीय जनता पार्टी लेकर चल रही है और इसीलिए कैबिनेट विस्तार काफी अहम हो जाता है। आप बने रहिए विशाल हमारे साथ। देखिए इस कैबिनेट विस्तार पर एसबीएसपी के अध्यक्ष ओपी राजभर ने क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनवा देते हैं।
दिल्ली वार्ता के लिए सूचना आएगी तो उसी संबंध में वार्ता के लिए बातचीत हुई है।
मतलब कहा दिल्ली से कहा गया था मुख्यमंत्री से मिलने के लिए। क्या सर अभी जो कयास लगाए जा रहे हैं मंत्रिमंडल विस्तार के, क्या उसको लेके भी चर्चा हुई है? कहा जा रहा है कि आने वाले हफ्ते भर के अंदर मंत्रिमंडल विस्तार हो जाएगा।
नहीं, अभी इस पे कोई चर्चा नहीं है। जब तक दिल्ली नेतृत्व से कोई सूचना नहीं आएगी तब तक उस पर कुछ नहीं हो सकता है।
आपकी जानकारी के अनुसार, क्योंकि आपको तो ज्यादातर सभी चीजें पता रहती है, चाहे विपक्ष हो पक्ष हो, कब कहाँ क्या होने वाला है, तो उसकी जानकारी के अनुसार क्या मंत्रिमंडल विस्तार की कोई जानकारी अभी तक है?
ये देखिए, जब चुनाव का बिगुल बजते बजने के पहले, आचार संहिता लगने के पहले दिल्ली में भी विस्तार हुआ था पिछली बार और यूपी में भी विस्तार हुआ था, तो उस आधार पे ये हम लोग कहते हैं कि आचार संहिता लगने के पहले विस्तार हो सकता है, ऐसी चर्चा रहती है।
तो देखिए ओम प्रकाश राजभर सीधे सीधे तो कुछ नहीं कह रहे, लेकिन हाँ जरूर उनको ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि उन्हें मंत्रिमंडल में शामिल किया जा सकता है। अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे कानपुर में इनकम टैक्स की रेड की। कानपुर में 15 घंटे से बंशीधर तंबाकू कंपनी में आयकर विभाग की रेड चल रही है। कंपनी की दिल्ली के ठिकानों से 60 करोड़ की कारें बरामद हुई हैं। रेड के दौरान दिल्ली में इनकम टैक्स विभाग को 16 करोड़ की रॉयल्स रॉयस कार भी मिली है। अब तक साढ़े चार करोड़ कैश भी बरामद किया गया है। तो ये बड़ी रेड चल रही है। 16 करोड़ की कार बरामद की गई है। तंबाकू का कारोबार है। अभी तक 60 करोड़ की जो कार है उन्हें बरामद किया गया है। एक बड़ी रेड कानपुर में चल रही है और बीते पंद्रह घंटे से बंशीधर तंबाकू यहां पर जो इनकम टैक्स की रेड है वो फिलहाल चल रही है। तो कानपुर में देखिए कैश भी बरामद हुआ है और कई करोड़ की कारें भी बरामद हुई हैं। चार करोड़ रुपए का कैश अभी तक बरामद कर लिया गया है। तो इसे बड़ी रेड आप समझ सकते हैं, इनकम टैक्स की रेड है और महंगी महंगी जो लग्जूरियस गाड़ियां हैं वो फिलहाल बरामद की गई हैं और अब इनकम टैक्स से पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिर ये आ, कहां से आया है, इसका ब्यौरा क्या है संपत्ति का, ये सब कुछ पता लगाने की कोशिश की जा रही है। अब पाराशर मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। अब क्या जानकारी मिल रही है? पंद्रह घंटों से अगर इनकम टैक्स छापेमारी कर रहा है तो अभी तक क्या कुछ हाथ लगा है इनकम टैक्स के?
देखिए बिल्कुल प्राची, पंद्रह घंटे से ये जो रेड जारी है ये लगातार जारी है और अभी कैलकुलेशन की जा रही है। न केवल कानपुर में, कानपुर के अलावा दिल्ली के अंदर वसंत विहार में जो एड्रेस है, वसंत विहार के अंदर भी एक एड्रेस है जहां से ये तमाम लग्जरी गाड़ियां मिली हैं। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण ये है कि जितनी गाड़ियां मिली हैं, तकरीबन छह गाड़ियां मिली हैं, जिसमें एक रोल, रोल्स रॉयस गाड़ी है, साथ ही लैम्बोर्गिनी गाड़ी है। टोटल साठ करोड़ रुपए की तो गाड़ियां मिली हैं, जिसमें से छह करोड़ के आसपास की ये गाड़ी है और टोटल साठ करोड़ की अब तक तकरीबन पांच से छह गाड़ियां बरामद की गई हैं दिल्ली के वसंत विहार के एड्रेस से। इसके अलावा साढ़े चार करोड़ रुपए कैश जो है वो बरामद किया गया है। असल में आयकर विभाग को लगातार ये जानकारी मिल रही थी कि ये जो तंबाकू कंपनी है यहाँ पर आय से अधिक संपत्ति है और लगातार टैक्स चोरी का आरोप जो है वो लग रहा था। इस तरह की जानकारी इनकम टैक्स के अधिकारियों को मिली थी, जिसके बाद इनकम टैक्स के अधिकारियों ने न केवल कानपुर में बल्कि दिल्ली के घर में जब छापेमारी तो दिल्ली का घर जो है वसंत विहार में, वहां पर इनकम टैक्स के जो अधिकारी थे उनके भी होश उड़ गए, क्योंकि वहां पर एक ही घर के अंदर इतना बड़ा वो प्रेमिसेस था कि वहां पर ये तकरीबन पांच से छह लग्जरी गाड़ी, जिसमें रोल्स रॉयस भी है, साथ ही लैम्बोर्गिनी है और भी तमाम महंगी गाड़ियां हैं, वो बरामद फिलहाल कर ली गई हैं। इसके अलावा साढ़े चार करोड़ रुपए दिल्ली के घर से बरामद हुआ है। कानपुर में अभी भी रेड जारी है और इनकम टैक्स के अधिकारी जो है उनके सूत्रों का ये कहना है कि अभी कैलकुलेशन में, नोट गिनने में और भी कई घंटों का वक्त, वक्त लग सकता है, जिसके बाद इनकम टैक्स जो है वो एक आधिकारिक तौर पर बयान देगा कि कितने टैक्स की चोरी जो है वो इस पूरे ग्रुप ने की है।
ठीक, बिल्कुल, लेकिन फिलहाल तस्वीरों को देखकर और जो कुछ भी बरामद हुआ है उसे देखकर तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि कितनी बड़ी यहां पर घपलेबाजी की जा रही थी। शुक्रिया आपका अभय तमाम जानकारी के लिए। अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में मची हलचल की। हिमाचल कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि बागियों की समस्या पहले खत्म होनी चाहिए थी, बागियों की नाराजगी दूर करने की कोशिश करेंगे। सीएम से नाराजगी के बहुत सारे मुद्दे थे। वीरभद्र सिंह तुरंत विधायकों की बात सुनते थे। सरकार को स्थिर रखना अब सीएम की जिम्मेदारी है। तो जो नाराजगी और जो तलखियों की बात उठ रही थी वो तलखियां अभी तक खत्म नहीं हुई हैं। देखिए, दो पर्यवेक्षक हिमाचल प्रदेश में गए, वहां पर बातचीत की गई, ऐसा माहौल दिखाने की कोशिश की गई कि ऑल is well है, सब कुछ ठीक है, लेकिन फिलहाल ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। क्या कुछ कहा प्रतिभा सिंह ने, आपको सुनवाते हैं।
तो हमारे साथ हैं हिमाचल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह, उनसे हम बात करेंगे। मैम, अब कल काफी लंबी चौड़ी बैठक हुई, कोऑर्डिनेशन से जो ऑब्जर्वर आए थे उनसे भी मिले, कोऑर्डिनेशन कमेटी गठित की गई है। अब क्या कांग्रेस में ऑल इज वेल है?
We are trying, we are putting a best effort कि कांग्रेस ठीक रहे। हमने अब लोकसभा का चुनाव का सामना भी करना है, तो इसलिए हमको सबको संगठित करना है। हमारे इश्यूज जो थे उनको सॉल्व किया गया किसी हद तक, और आगे भी अगर कोई चिंता का विषय है उस पर भी हम मनन करेंगे और किस तरीके से हमने चुनाव के मैदान में उतरना है, किस तरीके से कांग्रेस को विजय बनाना है, वो हमारा अब मुख्य उद्देश्य होना चाहिए और उसी पे हम काम कर रहे हैं।
क्योंकि जो ये पूरा 48 घंटे लगातार घटनाक्रम हुआ वहां पर, तो काफी विधायक जो थे वो नाराज चल रहे थे कार्यशैली को लेकर। सवाल ये उठ रहे थे कि कार्यशैली जो है मुख्यमंत्री वो ठीक नहीं है, लेकिन अब क्या विधायक जो है सब मान गए हैं?
देखो, कोशिश तो की है। अब ये ऐसे मसले तो नहीं थे कि जो एकदम सॉल्व होते, उस पर चर्चा जरूर हुई है, सबने अपने अपने ग्रीवेंसेस मुख्यमंत्री के सामने रखे हैं। It is up to him now कि कब वो सॉल्व करते हैं और कब इश्यूज जो एड्रेस करने हैं उन्होंने कब उस पर फैसला करते हैं, उसकी इंतजार लोग कर रहे हैं।
तो विधायकों की नाराजगी आप कह रहे हैं कि अब काफी हद तक दूर हुई है?
काफी हद तक दूर हुई है, क्योंकि उनको ऐसा मौका नहीं मिल रहा था कि वो अपने ग्रीवेंसेस हाईकमांड के जो तीन ऑब्जर्वर्स आए थे उनके समक्ष उन्होंने रखी है, उनसे बात की है और उन्होंने भी मुख्यमंत्री को बीच में डालकर उन इश्यूज को सॉल्व करने के लिए प्रयास किया है।
मैं कल कैबिनेट की बैठक रही थी तो काफी जगह इस तरह की खबरें आ रही हैं कि विक्रमादित्य बैठक छोड़कर बीच में से चले गए थे।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। उन्होंने अटेंड की, वो गए और माननीय मुख्यमंत्री ने उनको आदेश दिया कि आप चलो, तो he went and he attended the cabinet meeting.
तो पूरी कैबिनेट मीटिंग अटेंड की उन्होंने?
हाँ की।
मैम, अभी क्या आगे क्या जो आगे क्या एक्शन रहेगा आपका? क्या जो छह विधायक जो अभी निलंबित किए गए हैं, उनको निकाला गया पार्टी से, तो क्या उनके लिए आप पैरवी करेंगी? क्या आगे क्या रहेगा, क्योंकि पार्टी अध्यक्ष हैं आप?
हाँ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, उनके ग्रीवेंसेस हमको दूर करने चाहिए थे, बहुत पहले ही इशू रिजॉल्व हो जाना चाहिए था, पर इसमें बहुत देर हो गई।